नमस्कार मित्रों आप सब का बहुत बहुत स्वागत है अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल सस्काइब करें और जिन मित्रों ने चैनल सस्काइब किया है उन सभी का बहुत बहुत आभार सपने में अगर आप कूर्सी देखते हैं या कूर्सी पर बैठे देखते हैं या किसी और को बैठे देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है क्या फलो होता है आए जानते हैं सपने में अगर आप खुद को कुर्शी पर वैटे देखते हैं तो इसका अर्थ बहुत सुब होता है जो भी समस्या आपकी होती है वो जल्द ही दूर हो जाती है अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो जल्द ही वो आपको मिलता है और आप उसके साथ अमन चाहा कारिप पुर करते हैं उसके साथ समन्द भी स्थापित करते हैं या कोई इस्त्री या कोई महिला या कोई लड़की आपको आवसी आपके साथ समन्द बनाती है तो ये काफी अच्छा सुख सुपना होता है आपको काम सुख की प्राप्ती होती है अगर आप किसी अन्य प्रकार की समस्या से परेशान है तो वह भी समस्या जल्द ही आपकी दूरी हो जाती है और आपको खुशी प्राप्त होती चाहे सारेरिक समस्या हो धन समन्दी हो या नौकरी से समन्दित हो या बयापार से समन्दित हो अगर सपने में कुर्सी पर बैठे देखते हैं तो समझ जाएं आपकी सारी समस्या दूर होंगी और आपकी सारी मनोकामना पुड़ होंगी और आपकी खुशी प्राप्त होगी इमान सम्मान मिलता है हर प्रकार से उत्तम सपना होता है अगर कोई दूसरा के कुर्षी पर बैठा हुआ दिखाय देता है तो समझ जाएं आपके साथ कोई विश्वाद घात करेगा आपके साथ कोई गलत ब्योहार कर सकता है या कोई नाजायत फाता उठा सकता है तो सपने में किसी और को कुर्षी पर बैठे देखना सुब नहीं है कुर्षी के पास देखना खाली कुर्षी को देखना आप सफलता के करीब हैं नमस्कार धन्यवाद दोस्तों